नमस्कार, good morning, welcome back to my channel. मैं हूँ रीना, स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल में जिसका नाम है GARDENING WITH REENA। कमल का फूल या फिर water lily का फूल, ये एक ऐसा वाटर प्लांट है जो हमें बहुत ही पसंद आता है। कमल के फूल तो आप जानते हैं, ये हमारा नेशनल फ्लावर है, तो हम सभी को एक कमल का फूल अपने गार्डन में ज़रूर ऐड ऑन करना चाहिए। आज मैं कमल के फ्लावर के बारे में बात नहीं करने वाली हूँ, आज मैं इसके Dormancy के बारे में बात करने वाली हूँ। अब समय आ चुका है, अब जब जनवरी एंड है, कहीं-कहीं टेम्परेचर बढ़ने लगा है, जहाँ अभी भी ठंड है वहाँ तो Dormancy ख़त्म नहीं हुई होगी, पर जैसे कि मैं उड़ीसा से हूँ तो मेरे एरिया में इतनी ठंड पड़ती नहीं है और अब Dormancy ख़त्म होने लगा है। ये फ्लावर जो आप देख रहे हैं ये लास्ट ईयर का फ्लावर है। लास्ट ईयर ही मैंने इसे प्लांट को लगाया था, मई या जून में मैंने लगाया था राइजोम से। अ, इस फ्लावर को लगभग टू मंथ्स लगे थे फ्लावरिंग स्टार्ट होने में। प्लांट को लगाने के दो महीने के बाद से इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई थी। winter में इसकी Dormancy period आ जाती है, तो winter में सारे पत्ते सूख गए थे, तो मैंने सभी पत्तों को हटा दिया था और पानी भी कम कर दिया था। पानी बस इतना ही मैंने रखा था जिससे कि जो सॉइल है वो मॉइस्ट रहे और उसके अंदर जो उसके रूट्स है, राइजोम्स है, वो ख़राब ना हो, सूखे ना। देख लीजिए ये हल्का सा मॉइस्ट है अभी भी, पर अब जैसे ही जनवरी आ चुकी है, जनवरी एंड पे आ चुकी है, तो इसके जो पत्ते हैं वो निकलने स्टार्ट हो चुके हैं। थोड़ी टेम्परेचर हमारी एरिया में थर्टी प्लस होने लगी है अब, और मिनिमम टेम्परेचर भी ट्वेंटी रहने लगा है, तो जिसकी वजह से गर्मी अब क्लाइमेट में आ चुकी है। तो गर्म क्लाइमेट होने की वजह से इसके पत्ते अब स्टार्ट हो गए हैं, Dormancy इसमें ख़त्म हो गई है। अब इसकी ग्रोथ होने लगेगी और ये कुछ टाइम के बाद फ्लावरिंग भी देने लगेंगे। आप देख सकते हैं इसमें कितनी पानी मैंने रखी थी। जब इसमें पत्ते अब आने लग गए हैं और धूप भी अभी आने लगी है, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे कि प्लांट जितने पॉट्स के ऊपर गंदगी है, सूखे पत्ते हैं या फिर जो भी गंदगी आपको दिख रही है, जो भी हट सके उनको पहले आपको हटा के क्लीन कर लेना है। उसके बाद हम इसमें पानी देंगे। पानी हमें इसलिए डालना है क्योंकि जो पत्ते हैं वो बर्न ना हो और पत्ते और भी ज़्यादा ग्रोथ ले जल्दी से, इसलिए अब हमें उन्हें पानी देने की ज़रूरत है। सब मतलब है कि जब भी प्लांट Dormancy से हम बाहर निकालते हैं तो जब भी पत्ते हम देखें कि पत्ते स्टार्ट हो गए हैं निकलना, तो हमें निकल देखते ही उसमें सबसे पहले पानी डाल देना है। पूरे अच्छे से क्लीन करके मैं पानी डाल दूँगी। अगर आप इसमें डायरेक्ट बकेट से या मग से या किसी से भी पानी प्रेशर में डालेंगे किसी एक जगह पे, तो उस जगह के रूट्स जो है वो एक्सपोज हो जाएँगे और जो सॉइल है वो इधर उधर हो जाएगा और वो पानी के साथ भी पूरा मिक्सअप हो जाएगा।
तो हमें क्या करना है? हमें सबसे पहले नीचे एक जहाँ जगह पे देखना है, पत्ते अभी नहीं निकले हैं, उस एरिया में हमें कोई भी एक छोटा सा कटोरी या फिर प्लेट या फिर कोई ऐसा छोटा सा एक बर्तन रख लेना है, जिसके ऊपर हम पानी को डालें और इस पूरे टब को फिल कर लें। एक ये छोटा सा प्लेट है जिसे मैंने रख लिया है। अब इसके ऊपर से धीरे धीरे मैं पानी डालना स्टार्ट करूँगी। ऐसे करके देखिए, आपको भी ऐसे कुछ डायरेक्ट प्रेशर में पानी नहीं देना है मिट्टी के ऊपर, आप भी हल्के से पानी दीजिए जिससे कि जो मिट्टी है वो पूरा मिट्टी नीचे से उठ के और पानी से ना मिक्सअप हो जाए। थोड़ा बहुत जो गंदगी और बचा हुआ है वो पानी देते ही सब गंदगी ऊपर फ्लोट करने लगेगा। ये देखिए, पूरा लगभग मैंने पानी फिल कर दिया है और ये गंदगी अभी फ्लोट करने लगा है। बस इसे हाथ से मैं साइड कर दूंगी तो ये सारी गंदगी हट जाएगी। और जो थोड़े बहुत एक परसेंट इसमें जो सॉइल उठ मिक्सअप हो गए हैं पानी में और पानी जो अभी क्लियर नहीं दिख रहा है, कल मैं आपको इसका वीडियो दिखाऊंगी। कल जब मैं आपको दिखाऊंगी तो आप देखेंगे कितना वो क्लियर वाटर दिखेगा आपको। ये देख लीजिए, दूसरा दिन ये पानी कितना क्लियर हो चुका है। अब पूरा नीचे का सॉइल दिख रहा है और सारे प्लांट्स भी अब दिखने लगे हैं, सब विजिबल हो चुके हैं। अब देखिएगा, अब इसमें ग्रोथ बहुत रैपिड ग्रोथ आ जाएगी। और पत्ते अब बाहर देखिए, पत्ते के उस समय कितने छोटे-छोटे थे कल, और अब देखिए पत्ते भी कितने अच्छे दिख रहे हैं। जैसे ही पानी आपने डाला, पूरा जब फुल कर दिया तो पत्ते सनलाइट लेने के लिए ऊपर उठ के आ गए हैं पानी से ऊपर, और ऐसे ही इसकी ग्रोथ और भी अच्छी होते जाएगी। तो बस आपको सीवीड ग्रैनुल्स डालना है या सीवीड लिक्विड डालना है प्लांट में। जी हो, तो सीवीड आप दो तरीके से दे सकते हैं। अगर सीवीड ग्रैनुल्स है तो एक बड़े चम्मच में लेकर सीवीड ग्रैनुल्स को पूरा स्प्रिंकल कर दीजिए, पूरा फैला दीजिए tub में, या फिर आप सीवीड का लिक्विड इसमें ऐड कर सकते हैं एक चम्मच। और अगर आपको लग रहा है आपके प्लांट में फंगस है और आपका प्लांट अगर मिड फैब या फिर फैब तक नहीं निकला है Dormancy से, तो आप एक बार ज़रूर उसके रूट्स को हटा के चेक कीजिए। हल आराम से चेक कीजिएगा कि उसके रूट्स बचे भी हैं या नहीं, क्योंकि कई बार ऐसा हो जाता है कि रूट्स जो है वो ख़राब हो जाते हैं, गल जाते हैं। उसके अगर राइजोम्स ही नहीं रहेंगे तो उसमें प्लांट कैसे निकलेगा। तो हमें चेक कर लेना है। अगर वो ब्लैक हो गया है राइजोम, मतलब वो ख़राब हो चुका है, और अगर वो फ्रेश है, वाइट कलर का है, तो उसका मतलब राइजोम जो है वो बिल्कुल सही है और उसमें कुछ दिनों में आपको इंतज़ार करना है। और जब तक पत्ते नहीं निकलते हैं तब तक tub को पानी से नहीं भरना है, बस थोड़ा सा पानी डाल के उसको मॉइस्ट रखना है। और ये देख लीजिए मेरा गार्डन, आपको पहले भी मैंने अपना गार्डन ओवरव्यू दिखाया है। अब मैं आपसे बात करूंगी water lily के बारे में।
जब Dormancy प्लांट्स की ख़त्म होने लगती है, जब टेम्परेचर हल्का बढ़ने लगता है जनवरी एंड या फेब्रुवरी की स्टार्टिंग में, तब बिल्कुल सही समय होता है जब हमें अपने water lily प्लांट को भी अगर रिपोर्ट करना है तो हम आराम से उसे रिपोर्ट कर सकते हैं। मैंने अपने दोनों water lily प्लांट को रिपोर्ट कर दिया है। ये देखिए, एक ये छोटे से पॉट में मैंने लगा रखा था, इसे पत्ते से मैंने प्रोपगेट किया था। प्रोपगेट करने के बाद उसे एक छोटे से जो प्लांट, एक छोटे से tub में मैंने लगा रखा था, बट अब इसको मैंने बड़े से इसमें लगा दिया है ताकि इसमें और अच्छे से रूट्स फैले और प्लांट बड़ा हो और फ्लावरिंग और भी ज़्यादा है। ये जो ऊपर अभी repotting की वजह से जो कॉम्पोस्ट है, ये लीफ कॉम्पोस्ट है, ये ऊपर फ्लोट हो रहा है, पर इसे मैं अगर कल तक सेटल नहीं होगा एक दो दिन में तो मैं इन सबको हटा दूँगी, रिमूव कर दूँगी वहाँ से। आपको इसको वाटरिंग हमेशा करते रहना है। जब भी पानी गंदा हो जाता है तो उसको क्लीन करना है वाटरिंग करके। ये देखिए, ये मिनिएचर water lily है, ट्रॉपिकल water lily है, डे ब्लूमर। इसमें मैंने वही पॉटिंग मिक्स डाला है जो जिसका वीडियो मैंने पहले शेयर किया है। लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और आई बटन पे भी मैं लिंक शेयर कर दूंगी। repotting के लिए सॉइल और कॉम्पोस्ट और थोड़ा सैंड, मैंने उस सैंड को ऊपर से डाला है, मिट्टी के ऊपर। सबसे नीचे कॉम्पोस्ट लिया है, उसके ऊपर सॉइल लिया है, सॉइल के ऊपर मैंने ऐड किया है थोड़ा सा सैंड बस, और उसमें सीवीड ग्रैनुअल्स, और मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया है। अगर आपके पास बोन मील है तो आप ऐड कर सकते हैं, पर अगर नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं है ऐड करने की।
ये रहा मेरा दूसरा water lily, ये है पर्पल जॉय। इसे भी मैंने रिपोर्ट किया है। रिपोर्ट पूरी तरह से नहीं किया है, इसमें थोड़ा पानी कम हो गया था तो, और रूट्स बहुत ज़्यादा हो गए थे और मिट्टी मैंने repotting के टाइम पे इसे बहुत ज़्यादा ही डाल दिया था, तो उसे थोड़ा सा अभी मैंने कम कर दिया है। साइड से जो मिट्टी थे और नीचे से थोड़ा सा मिट्टी मैंने निकाल दिया है इससे, और प्लांट को वाटर से फिल कर दिया है। जब भी आप कोई भी वाटर प्लांट लगाते हैं, water lily या फिर Lotus, तो हमेशा आप ध्यान रखें उसमें सॉइल जो है उसको सिर्फ आधा रखना है, हाफ tub आपको मिट्टी लेना है, बाकी आधा वाटर होना ही चाहिए। अगर ये water lily है और पानी आप नहीं देंगे तो फिर आपका प्लांट सही से नहीं होगा, तो इसे ध्यान में रखें और ज़रूर से ज़रूर इसमें water lily में पानी दे, आधा पूरा tub में पानी दे और आधा में आप रखें मिट्टी। उसमें कॉम्पोस्टिंग करें, महीने में एक बार आप वर्मी कॉम्पोस्ट उसमें दे सकते हैं, और जैसे मैंने बताया सीवीड ग्रैनुअल्स या सीवीड लिक्विड, इसका ज़रूर इस्तेमाल करें।
इस वीडियो के लिए बस इतना ही। मिलती हूँ किसी अदर इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो और मेरा ये चैनल पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, इस वीडियो को सब्सक्राइब करें मेरे इस चैनल को। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you for watching and happy gardening.